अफगानिस्तान में तालिबान के कबजे के बाद वह महिलाओं के कई अधिकार छीन लिये गए हैं। टाइम्स जैसे कई मीडिया संगठनों ने ये खबर चलाई। इसके अलावा RSS का मुख पत्र, और्गेनाइजर और BJP समर्थक वेबसाइट, ओप इंडिया भी ऐसा करने वालों की लिस्ट में शामिल है। अक्टूबर की शुरुवात में ही कर दी गई थी। लेकिन उसके परिवार को मिल रही धमकियों के कारण ये मामला दबा रहा। अफगान के कुछ पत्रकारों नी भी ये दावा किया जिसमें मसूद हुसैनी और अफगान के मीडिया आउटलेट टोलो टीवी से जुड़ी पत्रकार नादिया नायाब शामिल है। तो क्या वाकई में तालिबान ने वॉलीबॉल प्लेयर महजबीन हकीमी का सर कलम कर दिया। इस सवाल का जवाब है नहीं। महजबीन हकीमी की मौत को लेकर छपी रिपोट्स पर कई सोशल मीडिया यूजर्स ने सवाल उठाए। उन्होंने बताया कि महजबीन की मौत काबुल पर तालिबान के काबज होने से पहले ही हो गई थी। पत्रकार दीपा पैरेंट ने महजबीन के परिवार वालों के हवाले से ट्वीट किया था कि महजबीन की मौत की खबर ब्रामक है। इस मामले में Alt News ने अफगानी बत्रकार से भी संपर्ख किया जिन्होंने बताया कि भारतियों मीडिया संगठनों ने महजबीन की मौत की खबर गलत तरीके से शेर की है उन्होंने कहा कि परिवारवालों ने महजबीन के मंगेतर के घरवालों पर आरोप लगाया था कि उन्होंने महजबीन को मार डाला है और इसे ओनर किलिंग का मामला बताया लेकिन महजबीन के ससुरालवालों ने बताया कि उसने आत्महत्या की थी आगे Alt News को महजबीन के भाई सकंदर हकीमी की Facebook प्रोफाइल मिली सकंदर ने 7 अगस्त को Facebook प्रोफाइले में चेंज कर काली तस्वीर लगाई थी इस तस्वीर पर कई लोगों ने पर्शियन भाशा में कमेंस करते हुए शोक व्यक्त किया था सकंदर की प्रोफाइल खंगालने पर हमें उनके एक रिष्टेदार के बारे में मालूम हुआ यहां से हमें मालूम चला कि 2020 में महजबीन की माजिद खान से सगाई हुई थी तब से वो कावल में अपने ससुराल वालों के साथ रहती थी रिष्टेदार ने बताया कि महजबीन को अमेरिका से स्कॉलर्शिप मिली थी और इसी वज़े से उसकी ससुराल वालों से बहस होती रह दी थी ओल्ट न्यूज ने महजबीन के मंगेतर से भी संपर करने की कोशिश की लेकिन हमें कोई जवाब नहीं मिला हमें महजबीन के रिष्टेदार के जरिये महजबीन की कबर की एक तस्वीर मिली तस्वीर में कबर पर महजबीन का नाम और पर्शियन कैलेंडर के हिसाब से उसकी मौत की तारीख लिखी है इस तारीक को इंगलिश कैलेंडर के हिसाब से देखे तो मौत की तारीक 6 अगस्त मिलती है कुल मिलाकर हमने अपनी जाच में पाया कि महजबीन हकीमी की मौत या तो आत्महत्या से हुई या उसके ससुराल वालों का इसमें कोई हाथ था लेकिन इतना तो साफ है कि तालिबानियों द्वारा उसका सर कलम किये जाने का दावा सही नहीं है महजबीन की मौत 6 अगस्त को हुई और इस बात की तस्दीक खुद उसके परिवार वालों और नस्दी की लोकों ने की है आप के लोको अगस्त की अगस्त का दावति आवस्त का हुआ है